Hello friends, comic my life channel में आपका स्वागत है और पेश करते हैं अब Parkale Comics का पार्ट थर्ड, जो Finale पार्ट है। तो चलिए इसमें कॉमिक्स को आगे बढ़ाते हैं। Parkale Comics. मेरा तुमको हवा के गोले के अंदर खींचने का कारण तुम्हारी मणि को हटाना नहीं था, बल्कि तुम्हें उस गोले के अंदर सांस लेने के लिए मजबूर करना था। तुम्हारे इस गोले के अंदर आते ही मैंने सांस रोककर अपनी बेल्ट में रखा नर्व गैस का कैप्सूल छोड़ दिया था। तुम इस बात को समझ नहीं पाए और तुम्हारी इस कारण मणि भी उसमें तुम्हारी सुरक्षा नहीं कर पाई। अब तुम थोड़ी देर के लिए आराम करो, तब तक मैं मुंड को लेकर आता हूँ। तुम मुंड को प्राप्त करो ध्रुव, तब तक मैं महाव्याल को रोके रखता हूँ। तू मुझको क्या रोके रखेगा? जल्दी मैं तेरे टुकड़े टुकड़े करके उस लड़के का मुंड जल पिशाच के मुंड के स्थान पर रखकर वह मुंड ले आऊँगा। ध्रुव जीवन निर्जन में घुसने के लिए आगे तो बढ़ा, लेकिन लगभग ही उसको तुरंत पीछे हट जाना पड़ा। आहा हा, यह क्या चीज़ है? यह अजीबोगरीब प्राणी जरूर मुंड का रक्षक है और इसके गोले में रखे द्रव के सिर्फ स्पर्श करने पे मेरी कमीज की बाजू गल गई। मैं समझ गया यह जीवन निर्जन का प्राणी है। इनके गोले में वे रसायन मौजूद हैं जो जीवन की या तो उत्पत्ति करते हैं या उसको नष्ट करते हैं, और किन गोलों में कौन सा द्रव भरा है यह जानना असंभव है। फिर मैं फिर भी मुझको इस जीवन निर्जन में घुसना ही होगा, चाहे मरूं चाहे जीऊं। ध्रुव उस प्राणी के लहराते अंगों को अपनी फुर्ती से छकाता हुआ उस मुहाने के अंदर घुसने की कोशिश करने लगा। धनंजय महाव्याल के वार से बचने का तरीका सोच रहा था। आहा, ये भंवरे मेरे शरीर को अलग अलग दिशाओं में खींच रही हैं क्योंकि ये खुद अलग अलग दिशाओं में घूम रही हैं। इनको नष्ट करने, इसकी इनकी शक्ति नष्ट करने का एक तरीका है, इनको आपस में भिड़ा दिया जाए। यह काम आसान नहीं है। मुझे अपनी शारीरिक शक्ति के साथ साथ मानसिक शक्ति भी जोड़नी होगी और तोड़ना होगा इस जल चक्र को। धनंजय की कोशिश आखिर रंग ले आई। दोनों विपरीत दिशा में घूम रहे भंवरों में एक दूसरे को नष्ट कर दिया। महाव्याल ने इस आश्चर्य से उबर पाने से पहले ही धनंजय के उस वार ने उसके होश छीन लिए। महाव्याल और नागू के होश संभाल पाने से पहले ही धनंजय भी ध्रुव के पीछे पीछे मुंड के रक्षक प्राणियों की भुजाओं को छकाता हुआ चट्टानी गुफा के अंदर जा पहुंचा। हम अंदर तो आ गए हैं ध्रुव, और मुंड तक पहुंच भी गए हैं, लेकिन अब बाहर निकल पाना भी असंभव है क्योंकि गुफा के मुहाने को इस प्राणी ने पूरी तरह से ढक लिया है। तुम अपनी मणि की मदद से द्वार बना सकते हो धनंजय, जो हमको यहाँ से बाहर निकाल सके। यह खतरनाक होगा ध्रुव, हम इस प्राणी के बारे में कुछ नहीं जानते और हमारे साथ साथ यह भी द्वार के जरिए हमारे पीछे आ जाएगा तो फिर यह क्या तबाही मचाएगा, यह कहना मुश्किल है। तुम ठीक कह रहे हो धनंजय, पर यह एक समस्या और है। नागू और महाव्याल को होश संभालने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा और अगर हम इस प्राणी से निपट कर गुफा से बाहर निकल भी गए तो भी मुंड उससे उसको शायद ना बचा पाए। इसका भी रास्ता हमको सोचना होगा। फिलहाल तो इस प्राणी से निपटने का रास्ता सोचो ध्रुव। अब ये अपने घातक द्रव को जल में मिला रहा है, जल्दी ही हमारे शरीरों को भी गला डालेगा। उफ, अगर हम किसी तरह से द्रवों का बहना रोक सके तो। हाँ, एक तरीका है, इसको आजमाने में मेरी जान का खतरा तो ज़रूर है, लेकिन ऐसी भी जान कौन सी बची हुई है।
तुम किस तरीके की बात कर रहे हो ध्रुव? तुम्हारे दिए गए इस यंत्र की जगह। धनंजय, ये यंत्र पहनने वाले शरीर के तापमान को सैकड़ों डिग्री से लेकर शून्य से कई डिग्री नीचे तक बनाए रखता है। यह प्राणी खोलते पानी में रहने का आदी है। अगर इसी कारण इसके रसायन तक तरल अवस्था में तरल अवस्था में में है। अगर मैं ये यंत्र इसको पहना दूँ और इसको शून्य से नीचे के तापमान का फिक्स कर दूँ तो इसका शरीर भी इसके रसायन दोनों ही जम जाएँगे और फिर वे रसायन ना तो पानी में घुलेंगे ना ही हमको नुकसान पहुँचाएँगे। लेकिन लेकिन इतनी देर तक तुम यह गर्मी कैसे सहन करोगे? तुम्हारी तो जानवर बनाएगी। कुछ भी हो धनंजय, अगर जान की बाजी लगाकर जीत मिलनी है तो यही सही। वह यंत्र उस प्राणी के धड़ पर जा कसा। आहा, हम अब इसका इस पर असर हो रहा है धनंजय। बस अब ये दोनों कड़े हमको इसके ऊपर वाले हिस्से पर कसने हैं और फिर इसका पूरा शरीर ठंडा हो जाएगा। आहा, ये खतरे को भाप गया है, इसलिए वार और तेज हो रहे हैं। तुम ठीक तो ना ध्रुव? अभी तक तो ठीक हूँ, लेकिन ज़्यादा देर नहीं रहूँगा। फटाफट काम करना होगा धनंजय। जब इरादे पक्के हों तो मंजिल मिलने में देर नहीं लगती। शिकंजे उस प्राणी के शरीर पर कस गए और उसके रसायन जमते गए। आहा, घबराओ मत ध्रुव, इस मुंड को लेकर हम बाहर आ चुके हैं। मैं अभी द्वार बनाकर तुमको स्वर्ण नगरी में ले चलता हूँ। लेकिन द्वार बना बनाने से पहले ही मेरी मणि किसने छीन लिया मेरी मणि को? हमने, यानी महावैल ने। अब तक जब तक तुम इस जल पिशाच का मुंड हमको नहीं दे सकते तब तक यहाँ से नहीं जा सकते। समय से पहले होश में आ गए तुम दोनों। यह मत समझना महावैल की मैं तुम्हारी सेना से डर कर जा डर जाऊंगा। मैं अकेला ही पूरी सर्प सेना का मुकाबला कर सकता हूँ, लेकिन इस वक्त मेरा यहाँ से जाना जरूरी है वरना ध्रुव की जान खतरे में पड़ जाएगी। इसका तो सीधा सा तरीका है, मुंड मेरे हवाले कर दो और अपने दोस्त की जान बचा लो। मुंड के बदले जान का सौदा महंगा नहीं है। ध्रुव की जान के लिए मैं एक तो क्या हजारों मुंड भी दान ले सकता हूँ, दान कर सकता हूँ। ये लो मुंड और मुझे मेरी मणि वापस दो महाव्याल। यह सौदा ध्रुव की जान पर तो नहीं, लेकिन अरबों मानवों की जान पर भारी पड़ने वाला था, क्योंकि वहां से दूर नभ क्षेत्र में दूसरे मुंड को हासिल करने का प्रयास जोरों पर था। आहा, मैं इस बवंडर के पास तक नहीं फटक पा रही। राजदंड, तूने मुझे उड़ने की शक्ति प्रदान की, अब तू ही मुझे दंड तक पहुंचने का रास्ता दिखा। विसर्पी का आदेश पाते ही चोटी के आकार में गुथे तीनों सर्प खुलने लगे और हवा में घूमते बवंडर में एक नया बवंडर बनने लगा। वाह, इस बवंडर के जरिए मैं उसके अंदर घुस सकती हूँ। विसर्पी मुंड के मुंह तक पहुंचने में सफल हो गई। शाबाश विसर्पी, मैं किरगी और सोडांगी को सामरी को रोके रखता हूँ, तुम जल्दी से मुंड लेकर बाहर आओ। उसके मुंड ला पाने से पहले मैं तुमको अचेत कर दूंगा। कालदूत, हम तीन है किरगी और तीनों के पास इतनी शक्तियां कि वह अकेले तुमको परास्त कर सकें। ऊर्जा का प्रयोग भी बेकार है कालदूत, मेरा खड़ग ऊर्जा तक को खंड खंड कर सकता है। तूने खुद बताया था कि तेरे खड़ग में तेरी मानसिक ऊर्जा भरी रहती है। अगर तेरा मस्तिष्क काम करने लायक न रहे तो ये खड़ग भी काम करने लायक नहीं रहेगा। कालदूत का यह मानसिक वार किरगी के मस्तक में धंसता चला गया। ओहो, खड़ग में मानसिक ऊर्जा के प्रभाव के कारण मैंने अपने मस्तिष्क को असुरक्षित छोड़ दिया था। अब मेरा मस्तिष्क अंधेरे में डूब रहा है। मुझे योग रूप का सहारा लेना होगा, उस योग रूप का जो हर हाल में अपना काम करता है, चाहे मेरा शरीर चैतन्य हो या अचेत।
इस हाँ, इसका योग रूप तो हमको शिकंजे में कस रहा है और इस पर हमारे वार का कोई असर नहीं हो रहा है। सामरी सोडांगी से उलझा हुआ था और उसके होने के बावजूद भी विसर्पी पर नज़र रखे हुआ था। ओहो, वह सर्पणी मुंड उठा चुकी है, उसको बाहर आने से रोकना होगा। ये बवंडर के अंदर तो घुसा ही है, लेकिन मैं इसको बाहर निकलने का रास्ता नहीं दूँगा। अपनी ज्वाला से बंद कर दूँगा इस बवंडर का मुँह, जो बाहर निकलने का एकमात्र रास्ता है। आहा, अब मैंने बाहर निकलने का प्रयास किया तो मैं जल जाऊँगी, क्योंकि जलने से मुझे सिर्फ राजदंड बचा सकता है और इस वक्त उसका प्रयोग मैंने सुरंग बनाने के लिए किया हुआ है। अब क्या करूँ मैं? विसर्पी मंजिल पा लेने के बाद ही मंजिल से दूर थी। अब सामरी सोडांगी पर सारा ध्यान केंद्रित कर सकता था। अब भी हार मान ले नागिन, वरना ज़िंदगी से हाथ धो बैठेगी। पहले अपनी ज्वाला को मेरे दृश्य कवच के पार पहुंचा कर तो दिखा। तूने अपने लिए खुद ही एक कैद तैयार की रचना कर ली। मेरी ज्वाला तेरे कवच को तब तक ढक कर रखेगी जब तक तू स्वयं कवच से बाहर नहीं आ जाती, और बाहर आते ही मेरी ज्वाला तुझको पल भर में खाक कर देगी। सोडांगी विसर्पी दोनों ज्वाला शक्ति से मात खा गई थी और वहाँ से दूर हिमालय की चोटियों पर। चल श्वेता, यहीं से लौट चलते हैं, ऊपर जाना खतरनाक है। सामान उठाने वाले कुल्ली बता रहे थे कि इन चोटियों पर यति रहते हैं। हम सत्रह हज़ार फीट की ऊंचाई तक तो आ ही गए हैं यारो, जरा सी हिम्मत करो, हम अपना नाम Guinness book of world record में दर्ज करा सकते हैं। अच्छा रुको, मैं अपने ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम से इस एरिया की छानबीन कर लेती हूँ। इसका इसका उस सैटेलाइट से सीधा संपर्क है जो हमको उस प्राणी में घूम रहे किसी भी जीवित प्राणी के बारे में बता सकता है। अभी पता चल जाएगा कि यहाँ पर कोई यति है या नहीं। ओ गॉड, स्क्रीन पर तीन आकृतियाँ नजर आ रही हैं, हमारे पास ही हैं, पर देखने में तो यति नहीं लगते और कोई पर्वतारोही हैं जो इस इलाके में है ही नहीं। कहीं ये दुश्मन देश के घुसपैठ तो नहीं? मुझे पता करना होगा। चंडिका की ड्रेस में लेकर आई थी, पर अपने दोस्तों की जान में खतरे में नहीं डाल सकती। इनको यहीं पर रोकना होगा, श्वेता को घुमाना होगा और ये करने का आसान तरीका है। ओ अगले ही पल श्वेता का पैर फिसला और फिसलता ही चला गया। Shweta look out, oh God Shweta. Shweta सचमुच गायब हो चुकी थी क्योंकि उसकी जगह चंडिका ने ले ली थी। श्वेता, अभी मेरे दोस्तों को श्वेता नहीं मिलेगी, वे श्वेता को ढूँढने के लिए यहीं पर रुके रहेंगे और जब तक चंडिका अपना काम करके वापस आ जाएगी। ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम जीपीएस एक ऐसा सिस्टम है जो सैटेलाइट के माध्यम से किसी वस्तु या प्राणी की ज़मीन या हवा की स्थिति को बता सकता है। चंडिका यह नहीं जानती थी कि वह किस मुसीबत में फंसने जा रही है। वह तीन आकृतियाँ सिंहनाग, नागार्जुन और शीतनाग कुमार की थीं और वह उस स्थान तक पहुँच चुके थे जहाँ पर थल पिशाच का मुंड रखा हुआ था। बस साथियों, बस यही वह गुफा है जहाँ पर वह थल पिशाच का मुंड रखा हुआ है। फिर देर क्यों कर रहे हो, अंदर चलो और मुंड ले लो। काम इतना आसान नहीं होगा, मुंड की सुरक्षा का प्रबंध जरूर होगा और वह प्रबंध जानलेवा होगा। फिर भी अंदर एक मुंडी तो है ना। बस अभी तो एक मुंड ही है, एक ही मुंड है।
हाँ, लेकिन तुम लोग अगर तुरंत वापस नहीं गए तो अंदर तीन और मुंड रखे जाएँगे, तुम तीनों के मुंड। ओह, ये तो वही सुरक्षा जिसकी तुम बात कर रहे थे शीतनाग कुमार। मैं मुंड का रक्षक नहीं हूँ, ध्रुव का मित्र यति कुमार जिंगालू हूँ और उसके अनुरोध पर मुंड को नकली नागराज के हाथों पड़ने से बचाने आया हूँ। नकली नागराज? क्या बक रहे हो तुम? अरे इससे क्या बहस करना है, इसको किनारे हटाओ और मुंड को हासिल करो सिंहनाग। बिना सोचे समझे सिंहनाग जिंगालू से टकरा गया। इसको गुफा से मुँह से हटाओ सिंहनाग। नागार्जुन तुम इससे निपटने में तुम्हारी मदद करेगा, तब तक मैं अंदर जाकर मुंड को ले आऊँगा। मुझे गुफा के मुँह से हटाना तो दूर, यहाँ से कोई हिला भी नहीं सकता। उफ, इसको सचमुच हटाने में समय लगेगा शीतनाग। ऐसा है तो गुफा में एक नया द्वार बना देते हैं। गुफा में एक और छेद हो गया और शीतनाग कुमार गुफा में दाखिल हो गया। लेकिन जिंगालू उसको रोकने के लिए गुफा के अंदर नहीं जा पाया, क्योंकि दो जाबाज नाग उसका रास्ता रोके हुए थे और जिंगालू ये लड़ाई हारता जा रहा था। यह यति अत्यंत शक्तिशाली है, पर तुम तीर चलाते रहो नागार्जुन, ताकि इसकी शक्ति क्षीण होती रहे और ये बेहोश कर सकूँ मैं इसको। बेहोश करने की आवश्यकता है, मेरा तीर इसकी गर्दन की ही धड़ से जुदा कर देगा। परंतु तीर निशाने तक नहीं पहुँच सका। ये कौन? अरे ये तो चंडिका है। जिंगालू ध्रुव का दोस्त है और ध्रुव के दोस्तों के दुश्मन मेरे दुश्मन है और मेरा रास्ता रोकने वाले मेरे दुश्मन है। अब मुकाबला बराबरी का था, दो के सामने दो। नागार्जुन अचूक निशानेबाज है, लेकिन निशाना लगाने के लिए धनुष की आवश्यकता होती है और धनुष को डोरी की आवश्यकता होती है और डोरी को काटना आसान काम है। चंडिका से नागद्वीप वासियों की मुलाकात के विषय में जानने के लिए पढ़ें प्रलय। ये प्रलय कॉमिक्स भी हम बहुत जल्द अपलोड करेंगे अपने यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर डोरी काटने के लिए बेशुमार तेज धार वाली बर्फ़ के टुकड़े मौजूद हैं। नागार्जुन के तीर के चोट की कृपा से ये टुकड़े बने हैं। नागार्जुन की धनुष की डोर काटने के साथ साथ ही खच्च होश की दुनिया से उसका संपर्क कट गया। जिंगालू के सामने भी सिंहनाग ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाया। अब देर मत करो चंडिका, अंदर शीतनाग कुमार मुंड को उठाकर न जाने कहाँ पहुँच चुका होगा। शीतनाग कुमार, मुंड, ये सब चक्कर क्या है? चलो चलते चलते मैं तुमको सारी कहानी सुना दूँगा। शीतनाग कुमार बहुत पहले मुंड को हासिल कर चुका था, लेकिन उफ, ये गुफा तो सुरंगों से भरी हुई है। हर बार एक नई सुरंग मिल जाती है जो घूम फिर कर मुझको फिर से वहीं पहुँचा देती है जहाँ पर मुंड रखा हुआ था। यानी ये गुफा ही मुंड की सुरक्षा करती है, या शायद ये मुंड तेरे हाथों पर चढ़कर बाहर नहीं जाना चाहता। ओह, तो तू सिंहनाग और नागार्जुन को हराकर अंदर आ गया जिंगालू। पर ये लड़की कौन है? चंडिका। और मुंडों पर चंडिका का ही अधिकार होता है। ये मुंड तो क्या, अब तुम दोनों अपने मुंड तक को उठाने के काबिल नहीं रहोगे। एक बार फिर जंग छिड़ गई थी। चंडिका यहाँ पर कैसे आ गई? खैर यह तो अच्छा ही हुआ, चंडिका के रहते मुंड नागराज के मित्रों के हाथ कभी नहीं लगता। चंडिका के पास कमांडो फोर्स द्वारा दिया एक ट्रांसमीटर भी रहता है, उसके द्वारा मैं संपर्क करके उसको एक ज़रूरी बात समझाता हूँ। फिर हम किरगी और सामरी की मदद के लिए नभ क्षेत्र की तरफ रवाना होंगे धनंजय। पर अभी तुम्हारी हालत अभी ठीक नहीं है ध्रुव, तुमको अभी आराम की सख्त ज़रूरत है।
अगर हमको अपनी योजना को कामयाब करना है तो मुझे जाना ही होगा धनंजय, और कोई रास्ता नहीं है। हिमालय की गुफा में अपने चारों तरफ़ बिखरे कंकालों को देख शीतनाग, ये भी मुंड हासिल करने आए थे, पर बाहर नहीं निकल पाए। मुंड हमारे हवाले कर दे, कर दो, हम बाहर निकलने में तुम्हारी मदद करेंगे। मैं बाहर निकलने का रास्ता अपने आप ढूंढ लूँगा यति, मुंड तुम्हारे हाथ नहीं लगेगा। पर तू मुंड को मुझसे बचाएगा कैसे? भूल मत, मैं अभी बर्फ़ के बीच में रहता हूँ, इसलिए मेरे बालों में शीत शक्तियों को रोकने की अद्भुत क्षमता है। शीत की कोई भी शक्ति इन विशेष बालों को रोक नहीं सकती। चिंगालू डायलॉग मत मारो, मुंड छीनो और चलो। मेरे दोस्त मेरी चिंता कर। अरे कमांडो फोर्स मीटर पर सिग्नल, ये किसके हो सकते हैं? चंडिका के कान में ट्रांसमीटर फिट होते ही, चंडिका मैं ध्रुव बोल रहा हूँ, कुछ बोलो मत, सिर्फ़ सुनो। तुमको किसी भी कीमत पर चिंगालू की मदद से मुंड हासिल करना और फिर चंडिक ध्रुव चंडिका को पूरी बात समझा चला गया। मैं समझ गई ध्रुव, वैसा ही होगा जैसे तुम चाहते हो। वहाँ से दूर नभ क्षेत्र में। आह, ये तो मेरी हड्डियाँ तोड़ रहा है, प्रचंड शक्ति है इसके योग रूप में। इसके योग रूप को नष्ट करना होगा, पर योग रूप कुंडली के जागृत होने पर पैदा होता है। उसको नष्ट करने का तरीका यही है कि किरगी की कुंडली को सुला दिया जाए। कालदूत की पूंछ किरगी की नाभि में माया द्वार बनाती चली गई, कुंडली सोने लगी और योग रूप नष्ट होने लगा। किरगी रास्ते से हट चुका है। मुझको मुंड को हासिल करने चुकी विसर्पी को बवंडर के अंदर से निकलने का प्रयास करना चाहिए। ऐसा हम हम आपको नहीं करने नहीं देंगे महात्मा कालदूत, क्योंकि मुंड हमको प्राप्त करना है। ओहो, यानी तुम्हारे मित्र ठीक कह रहे थे, ये तुमने ही हमारे कार्य में उचित कार्य में व्यवधान डाला है, इसका दंड तुमको मिलना ही चाहिए। धनंजय के रहते ऐसा नहीं होगा कालदूत, तू पास से हमको बंदी बनाएगा, हमको झेल कालदूत की शक्ति को। आ एक ही बार से पता चल गया ध्रुव की कालदूत में कितनी शक्ति है। हमारे विज्ञान में इनसे निपटने लायक शक्ति नहीं है। कालदूत में तप की और साधना की शक्तियाँ हैं और ऐसी शक्तियों को सिर्फ़ मस्तिष्क की शक्तियों से काटा जा सकता है, पर मानसिक शक्तियाँ तो यहाँ पर सिर्फ़ किरगी के पास हैं और यह बेहोश है। फिर बताओ मैं क्या करूँ? हट जा मेरे रास्ते से सामरी। सामरी को भी कालदूत ने घायल कर दिया है। ध्रुव जल्दी कुछ सोचो। किरगी मदद करेगा हमारी, वह बेहोश है, मरा नहीं है, यानी उसका मस्तिष्क अचेतन मस्तिष्क अभी भी काम कर रहा है। तुम्हारी मस्तक मणि या उसकी मानसिक ऊर्जा को खींच कर उस पर वार कर सकती है। तुम मणि को नियंत्रित कर सकते हो। अपना शस्त्रारण उतार कर किरगी को पहना दो धनंजय। किरगी को मानसिक ऊर्जा प्रवाह की गति मणि नियंत्रित करने लगी और मणि को धनंजय नियंत्रित करने लगा। कालदूत विसर्पी को निकालने के लिए आगे नहीं बढ़ पाए। महात्मा कालदूत अब धनंजय और किरगी से उलझे रहेंगे। सामरी तुम मेरे साथ आओ, हमको मुंड हासिल करना है। विसर्पी को मुंड तब तक तो उसके राजदंड ने पहुँचा दिया, पर हमको ही तो बवंडर आसपास भी नहीं फटकने देगा। हम बवंडर के आसपास फटकेंगे भी नहीं सामरी। हम मुंड को प्राप्त करने के लिए बादलों के नीचे से जाएँगे और बादलों के नीचे बवंडर के बीच निकलने के लिए अभी विसर्पी के पास राजदंड भी नहीं है, उससे मुंड हासिल करना कठिन काम नहीं है। लेकिन ये बादल तो इतने सख्त हैं कि इन पर खड़ा हुआ जा सकता है। हम बादलों की इन मोटी परत को चीर कर मुंड तक पहुँचेंगे कैसे? तुम्हारी ज्वाला शक्ति से बादल कितना भी ठोस हो परंतु पानी का बना होता है, ज्वाला इसको पिघला देगी और हम इस प्रकार बनी सुरंग से मुंड तक पहुँच जाएँगे।
जल्दी, हम बवंडर के बीच तक आ गए हैं सामरी, लेकिन हमारे आते ही बादल फिर से ठोस हो गया और हमको बवंडर की तीव्र वायु के कारण मेरी ज्वाला शक्ति केंद्रित नहीं हो पा रही है। ध्रुव, तुम बवंडर के अंदर आ गए, ज़रूर मुझे बचाने के लिए आए होगे। मैं तुमको नहीं, दुनिया को बचाने आया हूँ। विसर्पी, ये मुंड मुझको दे दो। आश्चर्यचकित विसर्पी वार को बचा नहीं पाई। हम बादलों को गलाकर नहीं जा सकते ध्रुव, लेकिन उसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। विसर्पी द्वारा बनाए गए बवंडर पर से ज्वाला रोक हटा देता हूँ, फिर हम इसी से बाहर निकल आएँगे। बाहर निकलते ही एक आश्चर्यजनक साम आश्चर्य सामरी और ध्रुव का इंतज़ार कर रहा था। कालदूत ने धनंजय और किरकी को बंदी बना लिया, पर कैसे? मेरी मदद से। सोडांगी, तुम तुम मेरे ज्वाला कवच से आज़ाद कैसे हो गई? मामूली सी बात थी, बस मुझको चक्रवात के पास जाना पड़ा और चक्रवात की वायु ने आज ज्वाला लिपटों को इधर उधर छितरा दिया और मैं आज़ाद हो गई। और आज़ाद होते ही मैंने धनंजय पर तांत्रिक वार किया और धनंजय का मणि पर से नियंत्रण हट गया। फिर महात्मा कालदूत ने इन दोनों को बंदी बनाने में देर नहीं की। बातें बहुत हो गईं, अब अगर तुम यह नहीं चाहते कि काल सर्पी इनकी जान ले ले तो मुंड मुझको दे दो। सोडांगी ने लड़ाई का रुख पलट दिया था। आप मुंड ले लीजिए महात्मा, लेकिन अगर दुनिया पर कोई विपत्ति आई तो उसके जिम्मेदार आप होंगे। नागराज के मित्र एक बार फिर सफल हो गए थे, परंतु थल क्षेत्र की स्थिति कुछ अलग ही थी। इस गुफा में मैं तुझसे ज़्यादा देर रहा हूँ यति। इस गुफा में ऐसे और भी रहस्य जिनके बारे में तू अब तक नहीं जानता, जैसे कि ये आह दीवारों से कुछ चिपचिपा पदार्थ निकल रहा है। मैं इनसे चिपक गया हूँ और और मैं छूट भी नहीं पा रहा हूँ। और अब मैं तुझको बर्फीली कैद में बंद कर दूँगा, फिर तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। अब तू मेरा शिकार बनेगी लड़की, और फिर मैं नागराज की मदद से यहाँ निकल जाऊँगा। नागराज को मैंने मानसिक संदेश भेज दिया है, वह अब आता ही होगा। उफ, गड़बड़ पर गड़बड़ होती जा रही है। मैं ध्रुव का काम भला कैसे पूरा कर पाऊंगी? इसी वक्त अत्यंत दुर्गम स्थान पर हम स्थान तक तो आ तो गए हैं अदृश्य मानव, पर जहाँ तक मुंडों को संयुक्त करने से पूरा पाप क्षेत्र इसमें खिंच जाएगा, परंतु हमको तुरंत ही जाना होगा। शीतनाग कुमार को सही को सहायता चाहिए। तो क्या फिर हमको इसी प्रकार यहाँ पर पहुँचना होगा? नहीं अदृश्य मानव, एक बार हमको यहाँ पैर पड़ जाने पर हमारे यहाँ आने का रास्ता खुल गया। अब यहाँ पर कोई भी आ सकता है। हम दूसरे मित्रों को मुंड लेकर यहीं पर पहुँचना है। और भूल भुलैया से भरी गुफा के अंदर अगर मैं किसी तरह इसके हाथों से निकली शीश शक्ति को पल भर के लिए भी रोक सकूँ तो मैं इसको बेहोश कर सकती हूँ। यह काम यहाँ की गुफा में की चट्टानों में बहता चिपचिपा पदार्थ कर सकता है। चंडिका ने ज़मीन पर बिखरी हड्डियों में से दो हड्डियाँ उठाकर उसके चिपचिपे पदार्थ को समेट लिया और दोनों हड्डियाँ शीतनाग कुमार के हाथों के सर्पों के मुंह में जा घुसी। चाल अच्छी सोची है तूने लड़की, परंतु यह पदार्थ मेरी शीश शक्तियों को रोक नहीं पाएगा। यस, फिर तो यस, ओहो, फिर तो यस, जिंगालू रोकेगा अपनी शीश शक्तियों को। उस तरह की धार की तरह तेज हड्डी के किनारे जिंगालू के बालों को काटते चले गए और उनके बालों को कहीं और ज़रूरत थी। अरे अरे, तूने इस चिपचिपे पदार्थ पर यति के बालों को चिपका दिया और ये खास बाल किसी भी शीश शक्ति को रोक सकते हैं। मेरी शीश शक्तियाँ बाहर नहीं निकल पा रही हैं। अब मुंड मुझको दे दो और नागराज के यहाँ पर आने का इंतजार करो। शीतनाग और फिर तुमने बर्फ़ को पत्थर से बर्फ़ को तोड़कर मुझे आज़ाद तो करा दिया चंडिका, लेकिन हम यहाँ से बाहर कैसे निकलेंगे? जादू से जिंगालू, तुम बस देखते जाओ। अब मैं जिंगालू को मैं ग्लोबल पोजेसिंग पोजिशनिंग सिस्टम के बारे में समझा नहीं सकती। वह यंत्र अभी मेरी कलाई पर बंधा है। इससे मेरी स्थिति के साथ साथ मेरे पर्वतारोही दोस्त की स्थिति भी भरी हुई है। बस मुझे इस यंत्र से उनकी स्थिति पर नज़र रखनी है और इनकी तरफ़ ही बढ़ना है। फिर तो हम थोड़ी देर बाद खुली हवा में सांस ले रहे होंगे। देखा जिंगालू, हम बाहर आ गए। मुंड को बाहर लाने के लिए धन्यवाद। अब इसको मेरे हवाले कर दो। नागराज, अगर ये मुंड तुमको तुम्हारे हवाले करना होता तो हम शीतना कुमार को क्यों पीटते? ये मुंड ध्रुव के पास जाएगा। तुमको लेना है तो उसके, उससे ले लेना। मुझे पता है कि ध्रुव को किस तरह भ्रमित किया गया है, लेकिन मेरे पास समय कम है, इसलिए मुझे मुझे अपने दोस्तों के दोस्त को ही दुश्मन मानना होगा। अगर मुंड नहीं दोगे तो मुंड मुझको छीनना होगा। अपने सर्पों का प्रयोग करके तुमने बातचीत समस्या सुलझाने का रास्ता खुद ही बंद कर दिया है, इसलिए अब जिंगालू का जवाब भी उसकी ज़ुबान नहीं हाथ देंगे। मुंड संभालो चंडिका और यहाँ से जाओ। बालों की उस रस्सी ने नागराज को जकड़ लिया, लेकिन चंडिका भी मुंड को लेकर ज़्यादा दूर नहीं जा पाई। आहा, ये वार किसने किया? तड़ाक! कोई नज़र भी नहीं आ रहा और मुंड अपने आप मेरे हाथ से छुटकर उड़ता जा रहा है। अरे मुंड हवा में गायब हो गया। गायब तो होगा ही लड़की, क्योंकि मुंड को तो मैंने अपने अदृश्य बाजुओं के अंदर छुपा लिया है। यह काम अदृश्य मानव का था। मुंड अपने आप को ऐसा नहीं कर सकता। यहाँ ज़रूर किसी और का काम है, पर मैं उस अदृश्य चीज़ को ढूंढूं कैसे? अगर मुंड ले जाने में कामयाब हो गया तो यस, मिल गया उसका निशान, वह शख्स। आहा, तूने मुझको कैसे ढूंढ निकाला लड़की? लड़की नहीं, चंडिका बोल। और तू अपनी आकृति को तो छिपा सकता है, पर अपने वज़न को नहीं छिपा सकता। ज़मीन पर देख, बर्फ़ की सतह पर तेरे पैरों के निशानों पर साफ़ नज़र आ रहे हैं। दुश्मन को अपने राज नहीं बताने चाहिए। ये राज बताकर तूने काम आसान कर दिया। अब मैं बर्फ़ पर नहीं वहाँ चलूँगा जहाँ पर सिर्फ़ चट्टानें हैं। हा हा हा। ओहो, जरा सोच समझ कर बोल चंडिका, खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली, अब कैसे मिलेगा ये गायब जी? जिंगालू और नागराज भी एक दूसरे से भिड़े हुए थे। उफ, इस बंदर ने मुझको खामखा यहाँ पर रोक लिया, वरना अब तक मैं दृश्य मानव के साथ मुंड लेकर इस दुर्गम स्थान पर पहुँच चुका होता। अब मेरे मित्र भी नममुंड और जलमुंड जलमुंड लेकर वहाँ पहुँचते ही होंगे। पर इस बंदर से पीछा छुड़ाऊँ तो कैसे? विषफुंकार को तेज हवाएँ बिखेर दे रही हैं और इसके घने बालों के कारण सांप इसकी त्वचा तक नहीं पहुँच पा रहे हैं। जल्दी से लड़ाई खत्म करने का एक ही तरीका समझ में आ रहा है। इनका वज़न भी इसकी आकृति के अनुसार ही होगा। मेरे सांप पहाड़ की कोई दरार ढूंढ कर उसके नीचे की बर्फ़ को खोद कर कमज़ोर कर देंगे। धड़ाक! और मेरा वार उसको स्थान पर पहुँचा देगा। जिंगालू के भारी शरीर के गिरते ही कमज़ोर बर्फ़ की सतह टूट गई और जिंगालू का शरीर हवा में लटक गया। चंडिका, इसको भागने मत देना।
जिंगालू की पुकार ने चंडिका का ध्यान खींच लिया। मैं दृश्य मानव को तो अभी भी ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम यंत्र की मदद से ढूंढ सकती हूँ, पर इस वक्त जिंगालू खतरे में लगता है, मुझे उसके पास जाना होगा। जल्दी घबराओ मत जिंगालू, मैं तुमको बचा लूँगी। ना तो मैं घबरा रहा हूँ, ना ही मुझको तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। मैंने तो तुमको नागराज को रोकने के लिए बुलाया था। उफ, ये क्या गड़बड़ हो गई। अब तक तो दृश्य मानव मुंड लेकर गायब हो चुका होगा। मैं अभी अपने यंत्र पर उसकी स्थिति की जाँच करती हूँ। लेकिन मौका हाथ से फिसल चुका था। यहाँ पर आसपास ना तो नागराज नजर आ रहा है, ना ही अदृश्य मानव। वे दोनों यहाँ से जा चुके हैं। जिंगालू, हमको तुरंत ध्रुव से संपर्क करना होगा। नागराज और अदृश्य मानव दोनों ही थलमुंड लेकर वापस दुर्गम स्थल पर पहुँच चुके थे। हम सफल हो गए दृश्य मानव, थल पिशा थल पिशाच का मुंड हमारे हाथ लग चुका है और बाकी का काम हमने कर दिया है। आहा, धन्यवाद दोस्तों, आपने अब इस दुनिया से पाप को मिटाने का समय आ गया। तीनों मुंडों को संयुक्त करने की घड़ी आ चुकी है। लाओ मुंड मुझको दे दो। तीनों मुंड के एक दूसरे से जुड़ते ही आकाश में पाप क्षेत्र उभरने लगा और उसमें द्वार खुलने लगा और उसमें से कैद पापी निकलकर त्रिमुंड में समाने लगे। हा हा हा, हमारी योजना पूरी हुई। अब पाप क्षेत्र के पापी त्रिमुंड में समा गए हैं। अब मैं पहले पृथ्वी भर के और फिर ब्रह्मांड भर के पापी और पाप को उसमें खींचूंगा। फिर वे सारे पापी हमारे गुलाम होंगे। कोई भी तुम्हारा गुलाम नहीं बनेगा। सधम, ये तो नागराज है, दूसरा नागराज। ये सधम है, इसने जरूर उस वक्त मेरे रूप की प्रतिरूपी बना ली होगी जब मैं कुछ पलों के लिए पाप क्षेत्र में था और मेरे रूप की और शक्तियों की नकल को धारण करके ये त्रिमुंड में खिंच नहीं पाया। इसको अपने कपड़े कब्जे में ले लीजिए महात्मन, क्योंकि मेरा रूप धारण किए होने के कारण ये त्रिमुंड को मुझसे छीन कर खुद उसका स्वामी बन सकता है। अगर ऐसा है तो फिर इसको बंदी बनाना ही पड़ेगा। नहीं, रुक जाइए महात्मन, हो सकता है इस नागराज का यह कहना सही हो, पर इस बात का फैसला सही नागराज कौन है इन दोनों को आपस में कर लेने दीजिए, क्योंकि आखिर में जीत सत्य की होगी। ध्रुव, तुम भी यहाँ पर आ चुके हो। खैर, तुम्हारी सलाह तर्क संगत है ध्रुव, सही नागराज कभी मुकाबला नहीं हारेगा। शुरू करो मुकाबला। दो पहाड़ आपस में टकरा गए थे। धड़ाक धड़ाक। तू कुछ भी कर ले सदम, जीत आखिरकार मेरी होगी, सत्य की जीत होगी और सत्य मेरे साथ है सदम। तू मेरे रूप की नकल कर सकता है, सर्वशक्तियों की नकल कर सकता है, लेकिन मेरी इच्छा शक्ति की नकल नहीं कर सकता। अभी भी मैं तेरा असली रूप दुनिया के सामने ला दूंगा। यह पहचानना असंभव था कि असली नागराज कौन सा है। दोनों की तरफ की शक्तियां बराबर थी। फू फू, तूने मेरी विश्वंकार की तो हूबहू नकल कर ली है। फुंकार की नकल मैंने नहीं, तूने बनाई है। यह सब बोलकर तू मेरे दोस्तों को भ्रम में नहीं डाल सकता। अब मैं उस शक्ति का प्रयोग करता हूँ जो तेरे पास हो ही नहीं सकती।
देव कालजयी द्वारा दिए गए विशेष नागफणी सर्प जो ध्वसक सर्प उगलते हैं। तू इनकी बात कर रहा है न सदम? ओह, आश्चर्यजनक है तेरी शक्तियाँ। तूने विशेष नागफणी सर्पों तक की नकल बना ली। तब तो तूने इच्छाधारी शक्ति की भी नकल बना ली होगी। जो तू दिखा रहा है वह नकल है। असली इच्छाधारी शक्ति जैसी कोई शक्ति है मेरे तेरे पास। असली इच्छाधारी शक्ति का प्रयोग तो मैं कर रहा हूँ। मैं तो समझ रहा था कि असली नागराज को मैं आँख मूंद कर भी पहचान सकता हूँ, लेकिन ये तो बाली और सुग्रीव के जैसा है। असली नागराज तो पहचान में ही नहीं आ रहा। अगर नागराज ने हमको अपने शरीर से ना निकाल कर ना ना दिया होता तो असली नागराज को हम पहचान सकते थे। चिंता मत करो सोडांगी, असली नागराज अभी सामने आ जाएगा। इस लड़ाई का लंबा खिंच जाना खतरनाक हो सकता था। हमारी तरफ़ शक्तियाँ बराबर की हैं, इसलिए अब तुझे बेनकाब करने के लिए मैं सत्य का सहारा लूँगा। वह तो मुझको लेना चाहिए झूठे, पर तेरे बता तो सही, तेरे जैसा झूठा सत्य का सहारा कैसे लेगा? सम्मोहन के द्वारा। सम्मोहन तो मेरे पास भी है सदम। तू जानता है कि तू झूठ बोल रहा है, तू नागराज है। नहीं सदम है, और मैं जानता हूँ कि मैं सच बोल रहा हूँ क्योंकि मैं नागराज हूँ। और मेरा सम्मोहन तेरे झूठ को बेनकाब करके तेरा असली रूप दुनिया के सामने ले आएगा सदम। दोनों की आँखों से सम्मोहन तरंगे निकलकर आपस में टकराने लगीं, और अब यह लड़ाई इच्छा शक्ति की हो गई थी कि किसकी आँखें पहले झपकती हैं और किसका सम्मोहन पहले टूटता है। और झूठ का सम्मोहन पहले टूट गया। मेरा मेरा सदम रूप सामने आ रहा है, पर मैंने नागराज के रूप में नागराज के मित्रों से अपना काम पूरा करवा लिया है। त्रिमुंड है मेरे पास, अब इसकी पाप शक्ति से मैं तुम सबको नष्ट कर दूँगा। चिल्लाओ मत सदम, गला खराब हो जाएगा। तुम्हारे हाथ में त्रिमुंड की प्रतिलिपि है, वह प्रतिलिपि जो हमने तुमको जानबूझकर तुम्हारे हाथों में सौंपी थी। असली त्रिमुंड मेरे हाथ में है और ये पहले ही पाप क्षेत्र को अपने अंदर खींचकर असली नागराज को आज़ाद करा चुका है। और अब जब कि तुम असली रूप में आ गए हो तो त्रिमुंड तुमको भी अपने अंदर खींच लेगा। रुको रुको, यह नहीं हो सकता। मैंने अपनी आँखों से पाप क्षेत्र में अपने त्रिमुंड के अंदर खिंचता हुआ देखा है। वह स्वर्णनगरी के विज्ञान का कमाल था सदम। तुमने जो कुछ भी देखा वह एक प्रक्षेपित दृश्य था। उस वक्त तुम्हारा नहीं बल्कि मेरा त्रिमुंड पाप क्षेत्र को खींच रहा था। लेकिन लेकिन नकली मुंड मुझे कब दिए गए? मेरा मतलब नागराज के मित्र तो असली मुंड हासिल करके लाए थे। नहीं, जब मैं धनंजय के साथ जीवन निर्झर के अंदर था तब मुझको यह ख्याल आया कि जब तक नागराज के साथियों को मुंड नहीं मिल जाते वे मुंड को पाने के लिए हमारे पीछे ही पड़े रहेंगे। इसलिए उस वक्त मैंने धनंजय के विज्ञान की मदद से वहीं एक नकली नकली जल पिशाच का मुंड बनाया और असली छिपाकर नकली को महाव्याल के हवाले कर दिया। यही काम मैंने थल क्षेत्र में चंडिका को भी संदेश भेज भेज दिया था और उसने वहीं पड़े कंकालों से मिलता जुलता मुंड ढूंढकर नागराज के हवाले किया था। नभ क्षेत्र में ही मैंने यह काम सामरी की ज्वाला की शक्ति सहायता से किया। वे तीनों नकली मुंड भी हमने काफ़ी जद्दोजहद के बाद नागराज के मित्रों को सौंपे थे ताकि उनको हम पर शक ना हो। अब त्रिमुंड में जाने की बारी तुम्हारी है सदम।
नहीं, चाहे मेरी योजना असफल हो गई हो, पर मैं सारा सफल होकर रहूँगा। त्रिमुंड अगर मेरा नहीं हुआ तो किसी का भी नहीं होगा। ओह, इसको रोको, वरना ये अपनी पाप शक्ति से कुछ भी कर सकता है। मैं इसके सामने ऐसा द्वार बना रहा हूँ जिसके दूसरी तरफ सूर्य की दहकती सतह है, पर यह द्वार के रास्ते से हट रहा है और उस द्वार के उस द्वार के अंदर इसको मैं भेजूंगा। यह टक्कर सधम को द्वार के पार सूर्य की सतह की तरफ धकेलती चली गई। और फिर हमको नागराज और तुमसे भी क्षमा मांगनी चाहिए ध्रुव, नकली नागराज को ना पहचान पाने के लिए और तुम्हारी बात पर विश्वास ना करने के लिए। आपके मुख से आशीर्वाद ही अच्छे लगते हैं महात्मा कालदूत, समाज मांगने जैसी बातें नहीं। परंतु यह तो बताओ नागराज कि पाप क्षेत्र के अंदर तुम इतनी देर तक अपने आप को कैसे संभाले रख पाए? अपने शरीर में मौजूद लाखों सर्पों की पुण्यात्माओं की मदद से पापी तो मेरे पास फटक तक नहीं पाए। हम सिर्फ पाप क्षेत्र को ही नष्ट कर सके हैं। पृथ्वी और ब्रह्मांड में फैला पाप अभी भी जीवित है। पता नहीं सूर्य की उष्मा भी सधम और त्रिमुंड को नष्ट कर पाएगी या नहीं। और इस सवाल का जवाब वक्त को छोड़कर किसी के पास भी नहीं है। समाप्त। तो ये कॉमिक्स यहीं पे समाप्त होती है। लेकिन हमें तो इस सवाल का जवाब मिल चुका है कि सधम सूर्य की ऊष्मा में नष्ट नहीं हुआ और उसके बाद सर्वनायक सीरीज में वो दोबारा फिर सामने आया और उसने जो त्रिमुंड एक जगह छोड़ दिए थे जिसे अघोरी उठा के ले गया। और कहानी जारी है कि आगे सधम और अघोरी त्रिमुंड का क्या करेगा। तो ये कॉमिक्स Parkale, इसे हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आपको ये कॉमिक्स कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा, और अगर आप को ये कॉमिक्स अच्छी लगी है इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी ही औसम कॉमिक्स हैं हम आपको पेश करते रहें। और उसके बाद आगे भी हम और सीरीज़ भी हम लेके आएंगे बहुत शानदार तरीके से। तो देखते रहिए शानदार कॉमिक्स my life channel और एंजॉय करिए।